दोस्तों नमस्कार जैस्री किष्णा जैस्री राधे जैस सनी देव आज हम बात कर रहे हैं मकर रासी के बारे में मकर रासी वालों बीते साथ बरसों से साड़े साती से परेसान हैं आप साड़े साथ बरसों की होती है साड़े साती और साथ बर्स लगभग पूरे हो गए हैं जब आपको सनिदेव कष्ट दे रहे हैं पीड़ा दे रहे हैं और अब आपको हम बताने वाले हैं क्योंकि आप साड़े साती से मुक्त हो जाएंगे छह महीने बाद यानि कि अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च ये छह महीने रहने बाले हैं जहां आपको बहुत सनिदेव लाब दे सकते हैं बहुत ज़्यादा माला माल करके जाएंगे ये उतरती साड़े साती लाब तो देती है लेकिन बहुत स्पस्ट सनिदेव ने कहा है मैं लाब उसी को देता हूँ जो प्रूफ कर देता है मेरी अदालत में कि मैं अच्छा हूँ, मैं अब सुधर चुका हूँ तो उनको ही सनिदेव माला माल करते हैं जैसा कि आपको पता चल ही गया होगा कि सनिदेव जब 6 महिने बाद आपके उपर से साड़े साती हटा रहे हैं यानि कि सनिदेव अपनी रासी परिवर्तन कर रहे हैं सनीदेव 29 मार्च 2025 को साढ़े साथी से आपको मुक्त कर देंगे क्योंकि सनी रासी परिवर्तन करके मीन रासी में प्रवेस कर जाएंगे और इससे आप साड़े साती से मुक्त हो जाएंगे बरतमान में आपके उपर साड़े साती का तीसरा चरण चल रहा है और तीसरे चरण में दो वर्स आपने पूरे कर लिये हैं अब बचे हैं छे महीने छे महीने में सनिदेव आपको कैसे माला माल बना सकते हैं कैसे लाब पहुचा सकते हैं ये जानकारी हम आपको देने वाली है सनी देव आपको क्या लाब देने वाले हैं ये जानकारी हम आपको देने वाली है देखिए तीसरे चरण में सनी का प्रभाव पैरों पर होता है और सनी का ये प्रभाव आपको निश्चत रूप से बहुत ही जादा माला माल बना सकता है आपको जो उन्होंने परेसान किया है जो कष्ट दिये हैं, जो पीडा दिये हैं उन सभी से आपको मुक्त कर सकते हैं और आपको पहले की इस्तिती में पुना स्थापिद कर सकते हैं पहले जैसी स्तिती आपको फिर से मिल सकती है आप हो सकता है कि उससे भी अच्छी स्तिती में पहुँच जाएं लेकिन आप अगर, मैं आपको एक लाइन बोलूँ उसके बाद में हम बताते हैं आपको सनी देव क्या-क्या लाव देने वाले हैं उतरती साड़े साती में यानि कि ये छह महीने आपके लिए क्या-क्या लाव दे कर जाएंगे अगर आप सुधर गए हैं और आपने किसी का बुरा नहीं किया है अभी आप बिल्कुल अपने दिल पे हाथ रखके कह सकते हैं आपने किसी के साथ गलत नहीं किया है और गलत कर भी नहीं रहे हो यानि कि जूट नहीं बोल रहे हैं गलत नहीं कर रहे हैं किसी भी ऐसे अपराद को तो नहीं कर रहे हैं जिससे किसी भी प्रकार से दूसरों को नुकसान हो, हानी हो या फिर कोई पीड़त और पीड़त हो जाए और परिसान हो जाए अगर ऐसा नहीं कर रहे हैं तो मैं आपको बताता हूं कि सनीदेव आपको क्या-क्या दे कर जाने वाली है इन 6 महीनों में मकर रासी को सबसे पहली जो चीज मिलने वाली है वो है धन लाव, धन विसेश लाव विसेश धन की प्राप्ति होने वाली इन 6 महीनों में 6.5 में जो आपने गवाया है वो आप रिकवर कर पाएंगे, प्लस सेर मार्केट में विसेश लाव हो सकता है, अगर आपका काम सनी से सम्मंदित फील्ड में है अगर आपका काम माइनिंग से सम्मंदित बिजनेस है आपका या फिर स्टॉन पत्थर से सम्मंदित काम है अगर आपका आईटी सेक्टर फील्ड में इंजिनियर है आईटी फील्ड में है या फिर बिजली से सम्मंदित विभाग मे हैं तो निश्चित रूप से आपको सनीदेव माला माल करेंगे और आपको धनलाव देंगे सनीदेव बिशेष रूप से आपको राजनीती में बिशेष लाव देने वाले हैं अगर राजनीती में आपने अपना कद घटा लिया था पद घटा लिया था और आपको बहुत सार एक best इस्तिती ये 6 महीने में होने वाली है 6 महीने में आपकी जिंदगी बदल देगे सनी देव आपको लाब ही लाब पहुंचाएंगे सनी देव साड़े साती में सबसे पहले ये 6 महीने ये आपको देना सुरू करेंगे धन उसके बाद में जो परिवार बिखर गया था जो परिवार बिखर गया था जो परिवार तूट गया था जो परिवार आपसे बात नहीं कर रहा था वो परिवार से आपकी फिर से बनेगी रिस्तिदार जो बोल नहीं रहे थे जो बात नहीं कर रहे थे, जो मदद नहीं कर रहे थे, वो फिर से आने लगेंगे, क्योंकि धन आता है, तो रिष्टिदार और परिवार सब एकत्रित होने ही लगता है, इसमें कोई आश्चर की बात नहीं है, सनी देव का यह, जो 6 महीने हैं, जो साड़े साती, उतरती फिल्ड में काम करते हैं, तो आपको विशेष लाव देने वाले हैं, अगर आप सिनिमा के फिल्ड में हैं, तो आपको विशेष लाव देने वाले हैं, अगर होटल से सम्मंदित बिजनिस आप करते थे और होटल का बिजनिस डूब चुका था, तो आप फिर से एक अच्छ बर्स पूर्व आपके थी आपके पास समपत्ति उससे भी साथ गुना आपको सनिदेब दे कर जाएंगे ये सनिदेब का लाब आपको मिलने वाला है मकर रासी वालों अब आपके लिए और एक विसेश बात बता दूँ जब साड़े साती समाप्त हो जाए वो आपके लिए लाब की स्थितियां तो दिखाती है लेकिन ये 6 महिने में अगर आप जो मैं बता रहा हूँ उस लाब को पाना ही चाहते हैं और बहुत बढ़ चड़के पाना चाहते हैं तो एक छोटा सा उपाय जरूर करना सर्दियों के मौसम में आप कम से कम बैसे तो अपना सामर्थ है लेकिन कम से कम 11 कंबल गरीब लोगोगों को दान करना 21 कंबल गरीब ब्रामनों को दान करना या पिर जो गुरुकुल में पढ़ने वाले विद्यारती होते हैं उन को दान करना इनसे आपको बड़ा ही लाब मिलेगा और आश्चर जनक आपको ये result देंगे सनी देव और साड़े साथी उतरती साड़े साथी आपको माला माल करके ही जाएगी अगर आपको यह वीडियो पसंदाए इस वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ चेर करें और चनल पर पहली बार आएं चनल को सब्सक्राइब करके वेल आइकन प्रेज कर लें बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार